एक बार क्या हुआ, एक गाय थी, वो घास चरने के लिए जाया करती थी अपने घर से बाहर और एक बार क्या हुआ, वो घास चर रही थी, घास चरते चरते और वो कहीं जंगल में गलती से निकल और जब उसे महसूस हुआ कि मुझे मैं ज़्यादा जंगल के अंदर आ गई हूँ तो उसे लगा कि अब शाम हो गई है, मुझे घर वापस जाना चाहिए। तो जैसे ही उसने ये बात को सोचा और वापस जाने लगी तो उसने देखा एक बाघ, एक शेर उसे देख रहा था घूर घूर कर और शायद वो उसे अपना शिकार बनाना चाहता था। जैसे ही गाय को इस बात का आभास हुआ कि यह शेर, यह बाघ मुझे अपना शिकार बनाना चाहता है, वो डर गई, वो सहम गई और इधर उधर दौड़ने लगी, इधर उधर भागने लगी, अपने आप को बचाने की कोशिश करने लगी और उस बाघ ने उस पर हमला कर दिया। और अपने आप को बचाने के लिए जैसे ही वो इधर उधर भाग रही थी, अचानक वहाँ पर एक बहुत बड़ी दलदल थी, कीचड़ थी और वो गलती से उसके अंदर गिर गई। और जैसे ही वो उस कीचड़ में गिरी, वो उसमें धंसने लगी। अब बाघ को ऐसा लगा कि उसका शिकार कीचड़ में चला गया, शायद वो उसे वहाँ पर आराम से पकड़ करके अपनी भूख को मिटाएगा और वो भी उसी कीचड़ में कूद गया। और जैसे ही वो उस कीचड़ में कूदा, वो कीचड़ इतनी ज़्यादा थी, वो दलदल इतनी ज़्यादा थी कि शेर भी उसमें धीरे धीरे अंदर धंसने लगा। और जब शेर अंदर कीचड़ में धंस रहा था और गाय भी अंदर कीचड़ में धंस रही थी, तो दोनों आपस में एक दूसरे को देख रहे थे। शेर काफ़ी घबराया हुआ था, लेकिन गाय जो है वो मंद मंद मुस्कुरा रही थी। तो शेर ने डूबते डूबते उसमें अंदर धंसते धंसते पूछा कि गाय तुम भी मर रही हो और मैं भी मर रहा हूँ, पर तुम्हें डर क्यों नहीं है, तुम मुस्कुरा क्यों नहीं हो? तो गाय ने बड़ा अच्छा एक सवाल पूछा, क्या तुम्हारा कोई मालिक है? तो शेर ने बोला कि मेरा मेरा कोई मालिक नहीं है, मैं इस जंगल का राजा हूँ, मुझे किसी की जरूरत नहीं है। तो गाय ने बोला कि मैं इसलिए मुस्कुरा रही हूँ क्योंकि मेरा मालिक है। और जैसे ही शाम होगी, जब मैं घर वापस नहीं पहुंचूंगी तो मेरा मालिक मुझे हंड्रेड परसेंट ढूंढते ढूंढते आएगा और शायद मुझे बचा ले, मेरे बचने की तो उम्मीद है। और थोड़ी देर बाद ऐसा ही हुआ, एक व्यक्ति दौड़ा दौड़ा आया और उसने देखा कि उसकी गाय उस कीचड़ में अंदर धंसती चली जा रही थी, तो उसने किसी तरीके से रस्सी फेंक कर उसके सींग में लगाकर किसी तरीके से उसको धीरे धीरे करके उस गाय को बाहर खींच लिया। अब गाय और उसका मालिक देख रहे हैं वो शेर अंदर धीरे धीरे वो कीचड़ के अंदर, वो दलदल के अंदर जा रहा है। और शेर जब बोलता है कि मुझे भी बचाओ, तो उसके मालिक बोलते हैं कि हम भी इंसान हैं, हमारे अंदर भी इंसानियत है, हम आपको बचाना भी चाहते हैं, लेकिन हमें ये पता है कि अगर हमने आपको बचा लिया तो आप हमें नहीं छोड़ोगे। और ये देखते देखते, ये बात होते होते धीरे धीरे शेर उसके अंदर समा गया। ये कहानी मुझे कहाँ से सुनने को मिली? ये कहानी मुझे व्हाट्सएप, एक व्हाट्सएप ग्रुप में मैं जुड़ा हुआ हूँ, वहाँ पर किसी महानुभाव ने ये कहानी लिखी और ये कहानी सुनकर मुझे अपनी इस गलती का याद, इस गलती का याद आया कि मुझे इस गलती के बारे में जिक्र करना चाहिए। गुरुदेव दिनेश मोहन जी के सेमिनार में जाने का एक बार मौका मिला और वहाँ पर उन्होंने बोला था कि अपना एक कोच बनाओ। आपके अपलाइन बहुत हो सकते हैं, लेकिन अपना एक कोच बनाओ और फिर अपने आप को समर्पित कर दो। अगर आपका कोच रहेगा और अपने, आपने अपने सारे जो भी आपके, जो भी आपकी परेशानियां हैं, जो भी आपके चैलेंजेस हैं या जो भी आपकी परिस्थितियां हैं, अगर वो सारी परिस्थितियां आप अपने कोच के साथ शेयर कर दें और उनको बोले कि गुरुदेव मुझे तो बस अब कामयाब होना है, आप जो कहेंगे वो मैं करूंगा, और फिर आप बाकी अपलाइनों से टाइम लें, डेट लें, ज़रूरत पड़े उनकी मदद लें, लेकिन एक ही आप कोच बनाकर, एक ही अपलाइन को अपना कोच बनाकर अगर आप लगातार काम करेंगे, उनकी सलाह लेकर लगातार उसी तरीके से काम करेंगे जैसा वो आपसे करवाना चाहते हैं, तो क्या होगा, थोड़े दिनों बाद धीरे धीरे आपको रिजल्ट आने शुरू हो जाएगा।